तो आज के वीडियो में आपको कुछ ऐसे प्रोफाइल Video Editor के बारे में बताने वाला हूं जिसका मार्केट में बहुत अच्छा डिमांड है और उस जॉब को पाने के लिए आप में क्या-क्या स्किल होनी चाहिए वो हम इस वीडियो में बात करेंगे। देखो, कंटेंट मार्केटिंग का फ्यूचर है वीडियो और आज के डेट में Video Editor का सबसे ज़्यादा मार्केट में डिमांड है और आने वाले टाइम में ये डिमांड इससे भी 10 गुना 15 गुना ज़्यादा होने वाला है। लेकिन Video Editor सिर्फ एक नाम नहीं है, इसमें बहुत सारे प्रोफाइल है, बहुत सारे जॉब रोल्स है। तो सबसे पहला जो यहाँ पे जॉब प्रोफाइल है वो है डिजिटल कंटेंट Video Editor. ये भी video editing का ही जॉब है, लेकिन इसको जो हायर करते हैं वो basically social media marketing agency या फिर एडवर्टाइजिंग एजेंसी या फिर पीआर एजेंसी में लोग इसको हायर करते हैं। और इनका जो मेन काम होता है वो होता है डिजिटल मीडिया के लिए, जैसे Facebook, Twitter या Instagram या यूट्यूब, उनके लिए कंटेंट क्रिएट करना ब्रांड के लिए, है ना। जैसे कि मान लो कोई बिग ब्रांड को हैंडल करता है या छोटे ब्रांड को हैंडल करता है, तो उनके लिए छोटे-छोटे एड्स बनाना, छोटे-छोटे वीडियो को एडिट करना, और इसका डिमांड मार्केट में बहुत ही ज़्यादा है। और इस जॉब को करने के लिए आपके अंदर क्या-क्या स्किल होने चाहिए। सबसे पहला स्किल होनी चाहिए आपके अंदर स्टोरी टेलिंग का, कि आप स्टोरी टेलिंग में कितना ज़्यादा जानते हो। आप सिर्फ क्लिप जोड़ना जानते हो या क्लिप जोड़ के एक स्टोरी क्रिएट करना जानते हो, क्योंकि ये टोटली, क्योंकि इस प्रोफाइल में आपको एड्स क्रिएट करने पड़ेंगे और एड्स अगर बहुत ही कम सेकंड के होते हैं, लेकिन बहुत ही कम सेकंड में आपको वो चीज़ें वहाँ पे दिखानी पड़ेगी। तो इस जॉब को पाने के लिए जो आपकी स्किल चाहिए वो फर्स्ट स्टोरी टेलिंग, दूसरा आपको सॉफ्टवेयर का बेसिक नॉलेज आना चाहिए, और अगर आप एडवांस जानते हो तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन जो स्टोरी टेलिंग का नॉलेज आपको अच्छा होना चाहिए। प्लस आपको ग्राफिक डिजाइनिंग का भी नॉलेज होना चाहिए, जहाँ पे आप फॉन्ट्स, कलर, शेप के साथ प्ले कर सको। तो ये तीन नॉलेज यहाँ पे मैंडेटरी है, ये तीन नॉलेज तो आपके पास में होना ही चाहिए। तो फिर आप as a digital content video editor की तरह आप जॉब कर सकते हो। इससे पहले कि हम वीडियो में आगे जाए, मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे जितने भी कोर्स है उस पर एक ऑफर चल रहा था, बंडल ऑफर, जिसके अंदर video editing का कोर्स, स्टोरी टेलिंग का कोर्स, जिसके अंदर आपके मोशन ग्राफिक का कोर्स, एड मेकिंग का कोर्स, ग्राफिक डिजाइनिंग का कोर्स, टाइपोग्राफी का कोर्स, सब पे एक ऑफर चल रहा था। सारे कोर्स 1500 मिल रहे थे। ये ऑफर बहुत दिन से चल रहा था और अब ये फाइनली 31 तारीख को इसका लास्ट ऑफर है। इसके बाद ये कभी नहीं आएगा। इसके बाद आप इस रेट में तो आप कभी भी कोर्स बाय नहीं कर सकते हो। तो अगर आपको सच में ये कोर्स चाहिए तो आप मेरी Website पे जाके बाय कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से बाय कर सकते हो। और ये लास्ट ऑफर, लास्ट मौका आपके पास, इसके बाद कोई मौका नहीं मिलने वाला। वो आखिरी रात समझो फाइनली आ ही गया, तो अब दोबारा मौका नहीं मिलने वाला। तो आप बाय कर सकते हो और आप, आप चाहो तो उसको बाय कर सकते हो। और अब हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। दूसरा जो यहाँ पे जॉब प्रोफाइल आज के डेट मार्केट में बहुत डिमांड पे है वो है शॉर्ट वीडियो या फिर रील एडिटर या रील मेकर। Instagram रील को हम कितना भी क्रिंजी कह ले या कुछ भी कह ले, लेकिन सारे ब्रांड सब इसके ऊपर जा रहे हैं। और अगर सारे ब्रांड जा रहे हैं तो पीछे video editors या फिर कोई ना कोई कंटेंट क्रिएटर का रिक्वायरमेंट भी पीछे बन बढ़ रहा है। मैं जिस तरीके से मैं देख पा रहा हूँ कि शॉर्ट वीडियो एडिट्स करने वाले जो होते हैं उनका रिक्वायरमेंट बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है, है ना, बहुत ही ज़्यादा लोग उन पर कॉन्टैक्ट कर रहे हैं। इस जॉब के लिए आपके पास में दो तीन नॉलेज होनी चाहिए। फर्स्ट, ट्रेंड का नॉलेज होना चाहिए कि भाई मार्केट में ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं, सोशल मीडिया पर कौन से ट्रेंड चल रहे हैं, कैसे लोग उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। दूसरा, स्टोरी टेलिंग, स्टोरी टेलिंग का भी आपके पास नॉलेज होना चाहिए। तीसरा तीसरा है मोबाइल फोटोग्राफी या फिर मोबाइल सिनेमाटोग्राफी का भी आपके पास में नॉलेज होना चाहिए कि आप आपके पास अगर कभी रील शूट करना पड़ जाए या शूट करके एडिट करना पड़ जाए तो आप इस चीज़ों को कर सको। इसका डिमांड अभी राइज पे है, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा है, लेकिन हाँ अब कंपनी के लोगों को पता चल रहा है कि हाँ यार चीज़ें अब हमें इस टाइप के लोगों को भी हायर करना चाहिए। देखो हर कंपनी के अंदर एक Video Editor होता है या एक ग्राफिक डिज़ाइनर होता है, लेकिन देखो लेकिन जो ट्रेडिशनल Video Editor होते हैं जो कि बहुत साल से video editing करते आ रहे हैं, वो रील जैसे कंटेंट में अपने आप को जेल नहीं कर पा रहे हैं। और ये एक एजेंसी की प्रॉब्लम है। उनको पता चलता है कि हाँ जो जो मेरा एडिटर जो मेरा एडिटर है वो उस चीज़ को सही से कर नहीं पा रहा, इसीलिए वो लोग बहुत ही यंग सोच वाले और बहुत ही यंगस्टर लोगों को हायर कर रहे हैं जो कि रील में एक्सपर्ट हो, रील क्रिएट करने में एक्सपर्ट हो। ये सच है, ये एक जॉब प्रोफाइल आ चुका है मार्केट में जिसका डिमांड बहुत ज़्यादा है, अच्छी सैलरी भी मिल रही है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इसको कहाँ अप्लाई करना है। इसको भी आप डिजिटल मीडिया एजेंसी में या फिर किसी इन्फ्लुएंसर के पास अप्लाई कर सकते हो या एडवर्टाइजिंग एजेंसी में भी इस टाइप के जॉब का बहुत ही ज़्यादा डिमांड है, तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। थर्ड जो यहाँ पे जॉब प्रोफाइल है वो है कॉर्पोरेट या फिर इवेंट्स Video Editors. देखो इसके अंदर क्या होता है कि आपको बेसिकली कॉर्पोरेट्स टाइप की वीडियो एडिट करनी होती है। बहुत सारी कंपनी ऐसी होती है जिसमें जो बहुत सारे कॉर्पोरेट्स के या बहुत सारे इवेंट्स वर्क होते हैं। देखो अब इवेंट्स के वीडियो एडिट करना टोटली डिफरेंट चीज़ है अगर आप एड्स वाले वीडियो से बात करोगे तो। तो इसका भी डिमांड बहुत ही ज़्यादा है। जो इवेंट्स मार्केटिंग कंपनी है या फिर इंटरटेनमेंट रिलेटेड कंपनी है वो इस टाइप के एडिटर्स को बहुत ज़्यादा ढूंढते हैं। या फिर जो कॉर्पोरेट, जिसको कॉर्पोरेट का नॉलेज होगा, हाँ भाई इंटरव्यू कैसे एडिट करना है, कौन सी चीज़ों को कहाँ डालना है, फॉन्ट्स कैसे लिखने हैं और किस टाइप से एक अच्छा सा इंटरव्यू वाला वीडियो आपको बनाना है, ये एक जॉब प्रोफाइल है जिसका मार्केट में ठीक ठाक डिमांड है। इसका भी डिमांड अच्छा है, लेकिन इसके लिए आपको नॉलेज तगड़ी होनी चाहिए। इसके लिए आपको स्टोरी टेलिंग की नॉलेज आनी चाहिए, इसके लिए आपको सॉफ्टवेयर का भी नॉलेज जरूरी है, वो भी आना चाहिए। प्लस आपको बेसिक ग्राफिक डिजाइनिंग का नॉलेज, जिसमें आपका फॉन्ट्स या फिर लोअर थर्ड डालना या फिर कुछ अगर आप वीडियो में क्लिप में कुछ और भी एक्स्ट्रा चीज़ें लगाते हो तो उसका थोड़ा सा ग्राफिक का नॉलेज आना चाहिए। इसके अप्लाई करने के लिए भी आपको इवेंट्स मैनेजमेंट कंपनी या फिर कोई प्रोडक्शन हाउस कॉर्पोरेट वीडियो जो बनाती है वहाँ पर इस टाइप के जॉब की रिक्वायरमेंट होती है, वहाँ आप इस चीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब जो नेक्स्ट यहाँ पे जॉब प्रोफाइल है वो है इन हाउस Video Editors. देखो कोई ब्रांड होता है ना, अपने आप को स्टेबल कर लेता है। अब वो ब्रांड को एजेंसी से काम नहीं करवाना। बेसिकली मैं स्टार्टअप की बात कर रहा हूँ। जो स्टार्टअप होते हैं स्टार्टिंग में तो एजेंसी से काम कराते हैं, बाद में क्या वो सब कुछ इन हाउस करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इन हाउस Video Editors का जॉब आज की डेट में मैं बोलूँगा कि सबसे ज़्यादा डिमांड पे है, क्योंकि हर एक कंपनी चाहती है कि मेरा आज के डेट में Video Editors हो, और पीछे जितने भी वीडियो की मैंने बात की है वो सारे स्किल इस आप में होने चाहिए, तो आप इन हाउस Video Editors बन सकते हो। इसके लिए आपको स्टोरी टेलिंग, इसके लिए आपको ग्राफिक डिजाइनिंग का बेसिक नॉलेज, इसके लिए आपको एनिमेशन का बेसिक नॉलेज, प्लस आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर का बेसिक नॉलेज आनी चाहिए। और ये जो इस टाइप के जो जॉब आपको कहाँ अप्लाई करना, ऑलमोस्ट सारी कंपनी आज के डेट में Video Editors रखती है। दो या तीन साल पुरानी जो भी कंपनी है सब इन हाउस Video Editors आज के डेट में रख रहे हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छा जॉब प्रोफाइल है, बहुत ही Cool जॉब प्रोफाइल है, आपको मजा आएगा वहाँ पे काम करने में, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो इन हाउस Video Editors. किसी भी ब्रांड में आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका वर्क अच्छा है तो हंड्रेड परसेंट आपको कॉल बैक आएगा ही आएगा, और वहाँ पर हो सकता है कि वहाँ पर जॉब भी मिल जाए। जैसा कि मैंने आपको बताया, दो या तीन साल पुराना कोई भी ब्रांड आज के डेट में इन हाउस Video Editors ढूंढ रही है, जिनके लिए आपको अप्लाई करना चाहिए। नेक्स्ट जो यहाँ पे जो जॉब प्रोफाइल है वो है शॉर्ट फिल्म Video Editors. देखो, एक फिल्म एडिटिंग अलग चीज़ है और एक शॉर्ट फिल्म एडिटिंग अलग चीज़ है। देखो, शॉर्ट फिल्म Editors जो होता है उसको कंपनी डायरेक्ट नहीं हायर करे, लेकिन हाँ एज ए फ्रीलांसिंग ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके लिए आपको तगड़ी नॉलेज होनी चाहिए स्टोरी टेलिंग के ऊपर, म्यूजिक के ऊपर, सॉफ्टवेयर का भी नॉलेज आना चाहिए और कलर्स बाकी सारी चीज़ों का, बेसिकली सिनेमाटोग्राफी का भी बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि फिल्म बनती कैसी है। इसके लिए आप कहीं जॉब पे अप्लाई तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ फ्रीलांसिंग वर्क का बहुत अच्छा स्कोप है। आप घर बैठे बहुत अच्छा इससे आप अर्न कर सकते हो। उसके लिए आपके पास में जो अपना वर्क है, या Website बना के शोकेस कर सकते हो, या फिर आप एड्स चला के, या फिर आप सोशल मीडिया को यूज़ करके लोगों को टारगेट कर सकते हो। कि इस काम के लिए आपसे जो कांटेक्ट करेंगे उसके अंदर सारे लोग होंगे, उसके एजेंसी भी हो सकता है, पर्सनल कोई मतलब इन्फ्लुएंसर भी हो सकता है, या फिर कोई सिनेमाटोग्राफर भी हो सकता है, या कोई भी हो सकता है जो आप इस चीज़ के लिए आपको अप्रोच कर सकते हैं। तो शॉर्ट फिल्म Video Editors जो है वो आगे चल के फिल्म एडिटर्स बन सकते हैं। तो अगर आपका जो अगर आपको ड्रीम फिल्म एडिटिंग में जाना है तो आपको शॉर्ट फिल्म से आपको स्टार्ट करना चाहिए। तो आपके पास क्लाइंट भी उसी तरीके से आएंगे शॉर्ट फिल्म एडिट करने वाले, और वही क्लाइंट जब ग्रो होंगे तो जब आप फिल्म एडिटर बन जाओगे तो वही क्लाइंट आपके क्लाइंट होते हैं, ये तो आप सबको पता है। तो ये एक जॉब प्रोफाइल है जिसका मैं मैं Cool मानता हूँ, लेकिन इसका डिमांड बहुत ज़्यादा नहीं है, कम है, लेकिन फ्रीलांसिंग एज ए फ्रीलांसर आप अच्छा खासा इससे अर्न कर सकते हो, साइड इनकम बना के आप अच्छा खासा इससे अर्न कर सकते हो। और जो अगला जो जॉब प्रोफाइल है वो है Video Editor फॉर इन्फ्लुएंसर। आजकल जितने भी इन्फ्लुएंसर है, यूट्यूबर है या फिर इंस्टाग्रामर है या फिर बहुत सारे ब्लॉगर्स है, सबको Video Editors आज के डेट में चाहिए। तो जितने भी आप पॉलिटिकल न्यूज़ चैनल या फिर यूट्यूब चैनल देखते हो, अगर आप उसके कम्युनिटी टैब में जाओगे तो हर कोई Video Editors आज के डेट में ढूंढ रहा है। क्यों? क्योंकि इसका डिमांड बहुत ही ज़्यादा है।
ज़्यादा है, प्लस लोग काम करने वाले लोग है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर का नॉलेज नहीं चाहिए, यहाँ पे आपको नॉलेज चाहिए स्टोरी टेलिंग का प्लस ग्राफिक डिजाइनिंग का मिक्स का, प्लस आपको करंट अफेयर का भी नॉलेज होना चाहिए कि भाई मार्केट में चल क्या रहा है, दुनिया में आजकल चल क्या रहा है। आप एक कमरे में बैठे हो और आपको लगता है कि मैंने सॉफ्टवेयर सीख लिया तो मैं ये जॉब के लिए अप्लाई कर पाऊंगा, तो आप नहीं कर पाओगे। आपको करंट अफेयर्स का बहुत ही अच्छा नॉलेज होना चाहिए कि मार्केट में आज के डेट में चल क्या रहा है। किसी भी इन्फ्लुएंसर का Video Editors बहुत अच्छे से बन सकते हो। इसका डिमांड बहुत अच्छा है, इसकी अर्निंग बहुत अच्छी है। जितना आपका क्लाइंट अर्न करेगा, और जैसा कि आपको पता है, जैसा कि आपको पता है कि कोई भी इन्फ्लुएंसर जीरो से स्टार्ट करता है, उसको पता है कि मेरे एडिटर की क्या वैल्यू है, तो आपकी भी अर्निंग बढ़ती जाएगी। आप एक साथ बहुत सारे, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर कोई पकड़ के काम कर सकते हो। मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा जॉब प्रोफाइल है और इसका भी डिमांड मार्केट में बहुत ज़्यादा है। और इसके लिए आपके पास में story telling, current affair, software का नॉलेज, एनिमेशन का नॉलेज, ये सब कुछ आपके पास चाहिए, ठीक है। अच्छा, जो नेक्स्ट यहाँ पे जो है जॉब प्रोफाइल है वो है मॉडर्न न्यूज़ एडिटर। मैं मॉडर्न न्यूज़ एडिटर की बात कर रहा हूँ, जो यहाँ पे ट्रेडिशनल Video Editors हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। वो जैसे आप आज तक स्टार न्यूज़ पे देखते हो, उनका video editing बहुत अच्छा नहीं होता, जूम ज़ा मतलब बेकार सा रहता है, लेकिन वो चीज़ें अब ब्रेक हो रही है। अब जितने भी आप इंटरनेट पर जो आप चैनल देखते हो, न्यूज़ चैनल, जो कि यूट्यूब चैनल के थ्रू जो न्यूज़ चलाते हैं, जैसे स्कूप हो, बहुत सारी चीज़ हो, तो उनका जो चीज़ होता है, उनका जो डॉक्यूमेंट्री होता है और न्यूज़ होता है, बहुत ही अच्छे तरीके से वो लोग प्रेजेंट करते हैं। तो अगर आप, तो ये भी एक जॉब प्रोफाइल बहुत ही तेज़ी से आ रहा है, जैसे बीबीसी देखते हो या आप बहुत सारे ऐसे चैनल जिसके बारे में आप लोगों को ऑलरेडी पता है, तो वहाँ पर वहाँ का जो न्यूज़ एडिटर होता है वो उसके अंदर डॉक्यूमेंट्री वाली फीलिंग भी आती है और एक न्यूज़ वाली फीलिंग भी आती है। तो उसके लिए आपको तीन चार चीज़ों का नॉलेज चाहिए। एक स्टोरी टेलिंग मस्ट है, स्टोरी टेलिंग तो सब में आनी चाहिए। दूसरा फ्रेमिंग है ना, फ्रेमिंग, और तीसरा न्यूज़, जो आप जो न्यूज़ कैसे बनाई जाती है, क्या चीज़ आपको उठाना है। देखो जब आप मार्केट में जब आपके पास फुटेज आएगा तो आपके पास बहुत सारी चीज़ें होगी, उसमें से कौन सा एलिमेंट न्यूज़ बन सकता है उसकी नॉलेज आपके पास में बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। अगर नहीं भी है तो वो लोग आपको सिखा देंगे, लेकिन ये भी एक जॉब प्रोफाइल है जो जिसका डिमांड मार्केट में बहुत ज़्यादा है। जो नेक्स्ट जो यहाँ पे जॉब प्रोफाइल है वो है डॉक्यूमेंट्री एडिटर। देखो डॉक्यूमेंट्री एडिटर होने के लिए आपके पास दो चीज़ें होनी चाहिए। फर्स्ट, आपके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस होना चाहिए करंट अफेयर्स के बारे में, दुनियादारी के बारे में, या आसपास चीज़ों को आप कितना ज़्यादा समझते हो और कितना पेशेंस हो के आप चीज़ों को काम करते हो, क्योंकि डॉक्यूमेंट्री में ये सांस हूँ इधर उधर सारा वैसा नहीं चलता। बहुत ही सही तरीके से आपको एक चीज़ों को एडिट करना पड़ता है, वो फिल्म एडिट एडिटिंग जैसा ही हो जाता है। और इसका भी डिमांड अभी मान लो बढ़ रहा है और आने वाले छः या सात महीने के अंदर देखना बहुत बूम होगा, क्योंकि इंटरनेट पे कंटेंट है ही नहीं। तो नेक्स्ट कंटेंट का जो ट्रेंड आ रहा है वो आ रहा, वो आ रहा है डॉक्यूमेंट्री ट्रेंड। हर कोई जो जिसका भी आप चैनल फॉलो करते हो देखना आने वाले टाइम में वो सब डॉक्यूमेंट्री बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये जब डॉक्यूमेंट्री बनाएंगे तो डॉक्यूमेंट्री एडिटर का डिमांड अभी भी है और आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा बढ़ सकता है। इसके लिए भी आपको सेम जो न्यूज़ एडिटर में आपको नॉलेज चाहिए, सेम नॉलेज यहाँ भी चाहिए। Story telling, current affairs, news कहाँ से बन सकता है और इमोशंस, बेसिकली कि आप इमोशंस कितना पकड़ सकते हो और पेशेंस आपके अंदर कितना है चीज़ों को करने के लिए, आप कैसे चीज़ों को बेसिकली फिल्म एडिटिंग वाले नॉलेज आपके पास होने चाहिए। म्यूजिक का भी अच्छा खासा नॉलेज आपको इस जॉब के लिए चाहिए।
तो अगला जो यहाँ पे जॉब प्रोफाइल है वो है पॉलिटिकल Video Editor. देखो जितने भी पॉलिटिशियन है या जितने भी पॉलिटिकल पार्टी कंपनी है, सबका इन हाउस एक एडिटर होता है, Video Editor होता है, और उसकी भी जॉब की डिमांड बहुत ज़्यादा है। हर एक नेता, हर एक पॉलिटिकल पार्टी अपने अंदर एक Video Editor आज के डेट में रख रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि भाई मार्केट में चल क्या रहा है। अगर किसी ने किसी के ऊपर कुछ भी कोई कर देता तो वो काउंटर करने के लिए पहले से तैयार रहते हैं। तो इसका भी डिमांड मार्केट में बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये काम थोड़ा सा रिस्की है। अगर आपको इस सब चीज़ों में इंटरेस्ट है, मतलब रिस्की नहीं है, बेसिकली आपको इंटरेस्ट होना चाहिए भाई, किसी भी, आपको किसी भी पार्टी की तरफ झुकाव होना चाहिए, या तो आप बीजेपी को सपोर्ट करते हो या आप कांग्रेस को सपोर्ट करते हो, जिसको सपोर्ट करते हो आपको वहीं पर जॉब मिलने का चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसके लिए आपके पास में मीम्स का नॉलेज होना चाहिए, जो मीम्स होते हैं। इसके लिए आपके पास में एडिटिंग, जो एडिटिंग तगड़ी होनी चाहिए, मतलब भाई किसी भी चीज़ को कुछ भी बना सकते हो उसका नॉलेज होना चाहिए। अगर आपको स्टोरी टेलिंग नहीं भी आती है ना तो भी आप यहाँ पे कर सकते हो, लेकिन हाँ आपको चीज़ों को तोड़ना मोड़ना आना चाहिए, आपके दिमाग शार्प होना चाहिए, आईक्यू लेवल आपका अच्छा होना चाहिए, तो आप यहाँ पे जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये भी अच्छा जॉब प्रोफाइल है, <laughs> मैंने भी अपने लाइफ में कुछ दिन किया है, ये एक अच्छा जॉब प्रोफाइल है, आपको मज़ा आएगा, लेकिन ज़्यादा दिन के लिए नहीं है। सैलरी भी अच्छी मिलेगी, लेकिन ज़्यादा दिन आप यहाँ पे, ज़्यादा दिन आप यहाँ पे कर नहीं पाओगे, मज़ा नहीं आएगा आपको ज़्यादा, कुछ दिन में आप बोर हो जाओगे। तो लेकिन हाँ ये एक जॉब प्रोफाइल है, आपको मज़ा आएगा इसमें भी कुछ दिन तक। जो अगला जो यहाँ पे जॉब प्रोफाइल है वो है video editors इन स्टार्टअप। जितने भी स्टार्टअप कंपनी स्टार्ट होती है तो आप पहले क्या करते थे वो लोग, एक सिर्फ ग्राफिक डिजाइनर हायर करते थे। आज के डेट में वो लोग ग्राफिक डिजाइनर उन्हीं को हायर कर ले जिनको video editing आती हो। अगर आप ग्राफिक डिजाइनर है और आपको video editing भी आती है तो आप स्टार्टअप में आपकी सही चलेगी। लेकिन आपको अगर ग्राफिक डिजाइन नहीं भी आती है तो भी आप एज ए Video Editor आप किसी भी स्टार्टअप में अप्लाई कर सकते हो। आंख बंद करके किसी भी स्टार्टअप में आप अपना वर्क भेजो, हंड्रेड परसेंट वहाँ पर रिवर्ट बैक आएगा, आपको जॉब भी लग जाएगा अगर आपका काम अच्छा है तो। और इस जॉब के लिए जो आपके पास स्किल चाहिए वो स्टोरी टेलिंग फर्स्ट, दूसरा आपके पास में ग्राफिक डिजाइनिंग का नॉलेज होना चाहिए, तीसरा ब्रांडिंग का नॉलेज होना चाहिए, और चौथा नॉलेज होना चाहिए आपके पास में जो करंट अफेयर या फिर एड्स, एडवर्टाइजिंग फील्ड कैसे वर्क करता है उसका यहाँ पे नॉलेज होना चाहिए। जो लास्ट जो मैं यहाँ बता रहा हूँ इस लिस्ट में जो लास्ट है वो है फिल्म एडिटर। देखो फिल्म एडिटर जॉब जो है ना वो बहुत ही Cool जॉब है, लेकिन ये बहुत आसानी से आपको नहीं मिलेगा। अगर आप ये सब क्रॉस कर लेते हो तो शायद आप वहाँ तक पहुँच सकते हो, क्योंकि फिल्म एडिट करने के लिए आपको सिर्फ स्टोरी टेलिंग से काम नहीं चलेगा। हर चीज़ के बारे में आपको ह्यूमन इमोशन, हर चीज़ के बारे में आपको तगड़ी नॉलेज चाहिए और आप ग्राउंड लेवल से कनेक्ट होने चाहिए कि भाई दुनिया में चल क्या रहा है। जब जब सिनेमा हॉल में कोई हीरो एंट्री करता है तो लोग कैसे चिल्लाते हैं, वो फीलिंग आपके अंदर आनी चाहिए, होनी चाहिए। आप उस जगह उस जगह आप वो लाइफ जी चुके हो तो ये चीज़ आप सबको हेल्प करेगा। मेरे कहने का मतलब कि आप ज़मीन से कनेक्टेड होने चाहिए तो आप फिल्म एडिटर के लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसा कि आजकल आप देख रहे हो बॉलीवुड में बहुत सारी फिल्में की एडिटिंग बहुत ही बेकार होती है, क्योंकि वो खुद ही बैठ के खुद ही बैठ के एडिट कर लेते हैं, ना ना ऑडियंस का पता है ना कोई कनेक्ट हो पा रहा है, वो बेकार है। लेकिन साउथ फिल्म में आप देखोगे एडिटिंग बहुत तगड़ी होती है, हर एक सीन बहुत ही एक एपिक और बहुत ही आपको ना रोंगटे खड़े कर देने वाला होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ का जो एडिटर है वो बहुत ही ग्राउंड लेवल से कनेक्टेड है। वहाँ पे ये संस्थाबाजी नहीं है, वो बहुत ही भाई चिल अपना बहुत ही बेसिक लाइफ जीते हैं और बहुत ही आसपास की चीज़ों में बहुत ही इन्वॉल्व रहते हैं। उनको पता है कि भाई किस सीन पे जनता उछलेगी या किस सीन पे लोगों को मज़ा आएगा। आपके अंदर फिल्म का क्रेज होना चाहिए और स्टोरी टेलिंग आनी चाहिए, सॉफ्टवेयर का नॉलेज होना चाहिए, कलर ग्रेडिंग का नॉलेज होना चाहिए। ये सब तो बेसिक है, ये सब तो आपको पता ही है, है ना। तो ये कुछ जॉब प्रोफाइल थे जिसके बारे में मेरे से लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे कि सर मैंने video editing सीख तो लिया लेकिन इसके लिए मैं कहाँ अप्लाई करूँ। देखो, video editing सॉफ्टवेयर सीखना नहीं होता, जैसे कि मैंने आपको बताया। अगर ऐसा होता तो जितने भी इंस्टीट्यूट में दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये में जो video editing सिखा रहे हैं, आज वो सब इंडिया के टॉप एडिटर्स होते हैं, उनके पास काम ही काम होता। सारे बॉलीवुड, हॉलीवुड, टॉलीवुड सब उन्हीं के पास जाते हैं कि मेरी फिल्म एडिट कर दो या मेरा वीडियो एडिट कर दो। ऐसा नहीं है, video editing सॉफ्टवेयर नहीं होता। video editing जैसा कि मैंने आपको बताया, स्टोरी टेलिंग, इमोशन, आप लोगों के बारे में कितना जानते हो, आप आपको पता होना चाहिए कि भाई कौन सा वीडियो क्लिप लगाने पे क्या असर होने वाला है, ये चीज़ पता होनी चाहिए। बेसिकली आपको स्टोरी टेलिंग अच्छी सी आनी चाहिए। तो बहुत दिन से आप लोग पूछ रहे थे कि भाई एज ए Video Editor हम कहाँ अप्लाई करें, तो ये कुछ जॉब प्रोफाइल थे जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो, तो I hope इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
तो क्या ज़िंदगी में ना कभी कभी चमत्कार होते हैं और आज से आप भी इस बात को मानना स्टार्ट कर दोगे। देखो, जब से मैं यूट्यूब पे आया हूँ मैंने टोटल आठ या नौ कोर्सेज बनाए हैं और जिसका अगर मैं Website के हिसाब से प्राइस बताऊँ तो अराउंड दस हज़ार के आसपास है। लेकिन ये सारे के सारे कोर्सेज, सारे के सारे मतलब सारे के सारे, वो आपको वन फाइव नाइन नाइन में मिल रहा है। ये ऑफर समझ लो आज रात के लिए ही है। देखो, कोई चमत्कार होता है तो लिमिटेड टाइम के लिए ही होता है, ठीक है। तो आज रात तक ये ऑफर है, वन फाइव नाइन नाइन में आपको सारे कोर्सेज मिल रहे हैं। इसके अंदर video editing, ग्राफिक डिज़ाइन और मोशन ऐड, वीडियो ऐड, सारे के जितने भी कोर्सेज है सारे के सारे इस, इस बंडल में इंक्लूड है। तो अगर आप बहुत दिन से प्लान बना रहे थे कि हाँ भाई राजीव का कोर्स लेना है, तो ये वही मौका है जिसका आप बहुत दिन से वेट कर रहे थे। तो I think आपको ये मौका को चूकना नहीं चाहिए और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर आप इस कोर्स को इनरोल कर सकते हो। और ये कोई सपना नहीं है, ये सच में हकीकत है। और नीचे लिंक है, जाओ और जल्दी से इसको इनरोल कर लो। सारे के सारे कोर्स है, जितने भी कोर्स है सब के सब कोर्स है इस बंडल में।